नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों EnteroquinolTablet के बारे में आपने सुना होगा। EnteroquinolTablet, इसका जो निर्माता कंपनी है उसका नाम है East India pharmaceutical works limited. ये बहुत ही पुरानी कंपनी है और बहुत ही क्वालिटी प्रोडक्ट बनाती है। इसके कई और प्रोडक्ट है जो कि आ, बहुत ही आ, प्रसिद्ध है और बहुत ही अच्छा काम करता है। इनमें से एक प्रोडक्ट है इंट्रोक्विनल। इंट्रोक्विनल हर व्यक्ति के जुबान पर, जो बूढ़े हैं, जवान हैं, बच्चे हैं, सभी लोग जानते हैं कि जो EnteroquinolTablet है ये दस्त और लैट्रिन की दवाई है। आज मैं डिस्कस करूंगा कि ये किस प्रकार के दस्तों में फ़ायदा करता है, तो इसलिए अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हमारे चैनल पर इस प्रकार के वीडियोज़ रोज़ नियमित रूप से अपलोड होता रहता है। दोस्तों जो EnteroquinolTablet होता है ये एक प्रकार का एमीबिसाइड्स या एमीबा को ख़त्म करने वाला मेडिसिन है। जब आपके पेट में एमीबा के कारण इन्फेक्शन हो जाता है, अमीबा क्या होता है, एक प्रकार का परजीवी होता है। ये एक, एक कोशिकीय जीव होता है और आ, इसका आ, खात्मा करने के लिए इंट्रोक्विनल बहुत ही कारगर साबित होता है। जब आपके पेट में, आपके आंत में अमीबा का इन्फेक्शन हो जाता है तो आपको नॉर्मल दवाई खाने से फ़ायदा नहीं करता है। EnteroquinolTablet खाने से ये इन्फेक्शन सही हो जाता है। जब इन्फेक्शन की तीव्रता अधिक हो जाती है तो खाली EnteroquinolTablet खाने से काम नहीं चलता है और आप लोग इंतज़ार करते हैं कि शायद इन्फेक्शन सही हो जाएगा और सही नहीं होता है और इन्फेक्शन ज़्यादा होने की वजह से, दस्त ज़्यादा होने की वजह से पेशेंट को डिहाइड्रेशन हो जाता है और उसके फलस्वरूप उन बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है और समय पर इलाज ना मिलने की वजह से पेशेंट की डेथ भी हो जाती है। देखिए जो EnteroquinolTablet है वो अमीबा के साथ साथ बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फंगल इन्फेक्शन जो पेट के अंदर होता है उसमें भी फ़ायदा करता है। ये मेडिसिन इस प्रकार के लैट्रिन में जब दस्त, पतले दस्त आ रहा है या कम पतला भी हो सकता है और लैट्रिन बार बार जाना पड़ रहा है, आपको पेट में ऐंठन, दर्द, मरोड़ हो रहा है, आ, पेचिस भी हो रहा है और पेचिस के साथ साथ उसमें खून भी आ रहा है, तो उस कंडीशन में EnteroquinolTablet बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो आप इसका यूज कर सकते हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं, इसको बिना डॉक्टर की सलाह से लेना नहीं चाहिए। लेकिन ये एक ओटीसी प्रोडक्ट होने की वजह से किसी भी दुकान पर, किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है आसानी से बिना प्रेस्क्रिप्शन के, तो आप इसका यूज करते हैं। लेकिन आप ध्यान रखिए, अगर इसका दो टैबलेट या तीन टैबलेट खाने के बाद भी आपको कोई सुधार नहीं हो रहा है तो आप इंतज़ार मत कीजिए, आप डॉक्टर को दिखाइए। डॉक्टर आपको इसके लिए तुरंत कोई अच्छा ट्रीटमेंट देंगे। आ, आपका ट्रीटमेंट में देखिए क्या-क्या हो सकता है। चूँकि ये एक एमीबा जो एक पैरासाइट होता है और इंटरक्विनल इसमें काम करता है, लेकिन ये कई बार असफल हो जाता है। उसके लिए आपको इसके साथ साथ मेट्रोनिडाजोल आदि देने की आवश्यकता पड़ सकती है। साथ साथ आपको नॉरफ्लोक्सासिन देने की आवश्यकता होती है। जब तीव्रता ज़्यादा है तो नॉरफ्लॉक्स टीजेड आदि दिया जा, जाता है। और इन्फेक्शन ज़्यादा है और लंबे समय तक चलना है, क्रॉनिक इन्फेक्शन है, तो उस समय आपको नॉरफ्लोक्सासिन प्लेन टैबलेट ही आपको लेना पड़ेगा। और ये कितने दिन तक लेना है, क्या डोज लेना है, ये आपका डॉक्टर ही आपको डिसाइड करेंगे आपकी बीमारी की तीव्रता के हिसाब से। आमतौर पर जो EnteroquinolTablet होता है इसका जो डोज होता है वो सुबह शाम दो टाइम या सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद या कुछ खाने के बाद या कई बार खाने से पहले भी दिया जाता है। तो ये टैबलेट पानी से लीजिए आप, और इसको लेते समय आपको ज़्यादा भारी खाना नहीं लेना है, आ, आ, सादा भोजन ही करना है आपको, मिर्च मसाले तेल आ, का सेवन कम करना है, तला भुना हुआ खाना, अकोड़े पकोड़े, फास्ट फूड ये सब बिल्कुल नहीं खा सकते हैं जब आपके पेट के अंदर ये सब दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों EnteroquinolTablet बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। देखिए, जब ये टैबलेट खा रहे हैं तब उस आ, आपका मुंह ज़्यादा सूख सकता है, ऐठन, दर्द, मरोड़ हो सकता है, पेट के अंदर गैस अपच हो सकता है। अगर ऐसी कोई दिक्कत हो रही है तो आपका डॉक्टर आपको कोई एंटासिड दे सकते हैं, आ, तो वो उससे आपका ये परेशानी सही हो सकता है। डिहाइड्रेशन को दूर करने के लिए ORS आदि दिया जा सकता है। तो दोस्तों ये टैबलेट बहुत ही अच्छा टैबलेट है, बहुत ही आ, आ, सस्ता और सुलभ होता है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह से या आ, मेरे सलाह से भी आप ना लीजिए जब तक कि मैंने आपको प्रत्यक्ष रूप से नहीं देखा है, आपका डायग्नोसिस मैंने नहीं किया है, तो तब तक आप इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि EnteroquinolTablet के बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी देने की कोशिश की है आपको, वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस कर लेना। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।